हाई फ्रेंड ताहिर बाट स्लवर में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ फ्रेंड आज का टोपिक है सौब फोट्स के बारे में तो फ्रेंड आप इस वीडियो क्वेंट तक जरूर देखें अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक और सस्क्रा जरूर करें अब इसका फायदा बता देता हूं फ्रेंड यह मैंने चना है फ्रेंड जो फूलने दे दिया हूं पानियों में और इसको सुबही आके मैं बिल्कुल किलीन यह देखो जो कच्रिये हैं वो सभी मैं हटा दे रहाँ प्रेंड और छोटे-छोटे बार इक पीस कर कर दिया हूं कुछी बजरी है बजरी पे रटोट बड़े चीज ज़ाधा खाते नहीं है तो इसको छोटे चोटी पीस कर दिये थाकि इसको इसको इजली आराम रहे पुरण और ये है प्रेंट गाजर उसको मैंने घस लिया हूँ वो जो आते हैं घसने वाले उसमें मैंने घस के भारिक पीस कर लियों यह भी बहुत मज़ेश खाते हैं और बहुत फायदे हैं प्रेंड बाट्स के लिए बहुत फायदा मंद है प्रेंड क्योंकि मेरा बाट्स बिल्कुल एकदम सूस्त पड़े रहते थे बिरीट तो पार मैंने चना दिया था पृप्रेंड चन दिया था वो बट्स को ऐसे ही फुला के पीस नहीं किया व hätten उसने खाया देखा तक न hunting और सब्दकिन से देना स्टाट किया क्योंकि ठंड काफी है तो इसके लिए दो से तीन दिन दो उससे जाधा मत दो इसमें यह होगा प्रेंट कि इसको ठंड भी नहीं लगेगा मोशन भी नहीं लगेगा और फायदे मंद बहुत है बहुत जादा फायदा है बट्स हेल्दी रहेगा अच्छे सच्छे चीक्स निकालेगा अच्छे सच्छे अंडे लेक करेगा बहुत फायदा है तो अभी मैं इसको देने जा रहा हूं केज में और अभी काफी ठंड है तो मैं इसको गरम पानी करके गुनगुना पानी में है प्रेंट तभी आपको समझ में आएगा कि यह किस छीज के उपर है और किस लिए बनाए गया कोई भी वीडियो को फ्रेंट हम देखेंगे सुछी ठीच हैं और अच्छी तरीके से तभी समझ में आएगा कि किसलिए है और क्यों है तब हमारा बस भी अच्छा रह गा कोई फृरेंट पहले से सीक्टे के नहीं रहता है हम सभी एक दूसरे से सीखके ही बर्ट्स लबर बनते हैं बात सको पालना सीखते हैं एक दूसरे से नॉलेज ले लेके ही हम लोग आगे बढ़ते हैं तो अब देने जाते हैं कलोनी के अंदर और फिर देखते हैं कैसे खाता है तो आप मेरी वीडियो को एंड तक देखते हैं तो चलिए अभी अब दालने जा रहें पॉरेंट तो फ्रेंट मैंने फाइनली कलोनी में रख दिया हूँ और यह देखिए सुभई सुभई का टैम है और इस पानी गुनगुना पानी है उसमें अधरक दाला हुआ फ्रेंट सभी बाड़ी-बाड़ी पानी पीके जा चुका है फ्रेंट मैं कोशिस करूंगा आच्छा व्यू लेने का क्योंकि जाली के उपर से बना रहा हूँ और अंदर जाना अभी बर्ट को बहुत डिस्टब हो सकता है अभी तक कोई सॉप उसमें आया नहीं है खाने के लिए अभी फिलाल पानी पी रहा है फ्रेंट फ्रेंट एक चीज और बर्ट जितना नहाए उतना फायदा है बर्ट के लिए क्योंकि उसका जो फैदार है वो अच्छी तरीके से क्लीन रहता है और बिल्कुल कलर निखरता है फ्रेंट लेकिन ठंड के वज़े से मेरा बर्ट कापी यह तकी एक केमरे के उपर आ गया है यह और देख रहा है कि क्या बना रहा है दो आ गया है मैंने इसक खाना आवाना दे रहा हूं फिर भी यह इधर आ रहा है चले गया है फ्रेंड थोरा बेट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह कहता है अब को दिखाते हैं देखिए कि अप्राइब करते हैं देखिए कि अप्रेंड लेट चले जाने के कारण मुझे वीडियो स्टॉप करना परा फ्रेंड तो प्रेंड यह वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताएं प्रेंड और प्रेंड अगर आप मेरे वीडियो में नए हैं तो प्रेंड सस्क्राइब अभी कर लें प्लीज और बेल अकरन को आउन कर ले ताके मैं जो भी वीडियो बनाओ वो आपको सबसे पहले मिले प्रेंड तो प्रेंड मैं यह अंदर दिखा देता हूं एक बार सबी चीज है प्रेंड और यह देखिए अभी लेट चले गया है और मैं इसको कवर कर दूंगा यह सबी इतनी कुछे रहा है जो वीडियो के लिए नहीं आ रहा है प्रेंड पूरा दुनला दुनला सब बॉक्स में हैंडियों के अंदर अपने घरों में हैं जादा मैं कुछ दिखानी पाऊंगा क्योंकि लाइट चला गया है और सबी बैठा हुआ है प्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्रेंड आप अपना ख्याल रखें बर्ट का ख्याल रखें कि ठंड काफी बहुत बिडियो और बनाऊंगा जो मेडिसन के ऊपर रहे गाव डिए फ्रेंड यह देखिये फ्रेंड यह बत्स बिल्कुल नहा लिया थेंड में इसके साथ क्या होगा उपर वाला ही जानता हो सुपह शुपह नहां लिया यह बत्स बिलकुल आट चले गया है तो कापी टेंशन ह तो मैं अभी कबर कर दूँगा बिलकुल हवा ना बंद हो जाए अब फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई और टॉपिक के साथ तब तक अपना ख्याल रखिए अपना बर्ट का ख्याल रखिए और लाइक और सस्क्राइब और शेयर जरूर करें फिर फिर मिलते हैं ने